गुद मॉनिंग दोस्तो आज हम पहुंचे हैं अपने गाउं में देखिए गेहों के फसल कटने को तैयार है और आज का जो हम वीडियो है वो शूट करने जा रहे हैं हमारे एपल फार्म्स पे देखिए यह छोटा सामने एक पल का पेड़ के पास मैं आपके लाया हूं देख की छोटे-छोटे एपल्स यहां लगने शुरू हो गए हैं यह देखिए यह जो वैराइटी है यह हरीमन 95 जो हमारे बिलासपुर जिलाही माचल परदेश के ही जो एक प्रगितिशील किशान है पंडित हरीमन शर्मा जी ने इसको डल्प किया है और यह वैराइटी जो है ल लगबग हमारे साथ 10 साल से यह पौधा है और इसमें 20 से 30 किलो से भर साल उतरता है अभी देखिए चोटे-चोटे-प्लावर्स अभी बडिंग स्टेज पे हैं चोटे-चोटे एपल बड़्स देखो इसमें लग चुकी है डिफ्रेंट साइजिस की और क्यूंकि यह गर्मी वाले एक शित्र में है तो यह सबसे पहले ही तयार हो जाएगा मई जून में यह मेरा पौधा हम इसको हार्वेस्ट कर सकते ही इस बार क्यूंकि ठंड थोड़ा ज्यादा एक्स्टेंड हो गया है तो कहीं बडिंग सुरू हो रही है और कहीं फ्लावरिंग हो रही है और कुछ जगा कि सेब काफी बड़ा हो गया है अगर कि सामने एक और प्यदा है यह अभी तीन साल का पौदा है इसी वाराइटी का है और सेब को अगर हाँ खेत में लगाएंगे नरम फसल में नरम जगावे तो बहुत तेजी से चलता है नीचे देखिए हमने धनिया भी बीज रखा है मेथी है लहसुन है और यह मूंगरे की सबजी जिसे हम कहते हैं वो भी तयार हो रही है और आज का वीडियो मैंने विशेश करी से लिए शूट किया है एपल के लिए चोटे खोटे एपल्स अभी त्यार हो रहे हैं और यूंकि हमने जितने भी वीडियो देखें उनमें बड़े-बड़े सेव का वीडियो तो है लेकिन छोट छोटी बर्ड्स छोटे-छोटे एपल्स आपको वीडियो कम ही देखने को भी लेंगे तो इसी मैंने सुच्छा कि क्यों ना एक वीडियो यह भी शूट किया जाए छोटे पल्स के साथ यह देखिए छो तो आज के वीडियो के लिए इतना ही और प्लीज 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 आप सब्सक्राइब की दिए भी नैच्रल विब का पिल्ट ताव कि आप इजॉय कर सकें ऐसे ही वीडियो थेंक्यू